गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, बारहवीं Commerce क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज हम कंपनी वाले चैप्टर में ऋण पत्रों से संबंधित जो प्रश्न है वो करने वाले हैं। डिबेंचर से संबंधित, शेयर कैपिटल से संबंधित प्रश्न जो बहुविकल्प वाले हैं वो हमने कर लिए थे। आज हम डिबेंचर से संबंधित जो प्रश्न है वो करने वाले हैं। तो आपके सामने स्क्रीन पर प्रश्न दिया गया है एक, ऋण पत्र जो सुपुर्द के, के द्वारा ही स्थानांतरित होते हैं वे कहलाते हैं। ऑप्शन में रजिस्टर्ड ऋण पत्र, वाहक ऋण पत्र, प्रथम ऋण पत्र और सुरक्षित ऋण पत्र। तो इन सब का मैं पहले अर्थ समझा देता हूँ आपको। रजिस्टर्ड ऋण पत्र क्या होता है? रजिस्टर्ड ऋण पत्र या पंजीकृत ऋण पत्र वे होते हैं जिनके धारक का नाम कंपनी की पुस्तकों या रजिस्टर में लिखा होता है और कंपनी के द्वारा ऋण पत्र का मूलधन और ब्याज का भुगतान इस पंजीकृत व्यक्ति को ही किया जाता है, तो वो कहलाता है रजिस्टर्ड ऋण पत्र। दूसरा है होता है वाहक ऋण पत्र। वाहक ऋण पत्र वह ऋण पत्र होता है जिसके धारक का नाम कंपनी की पुस्तकों में नहीं लिखा हुआ होता है तथा इस ऋण पत्र की सुपुर्दगी मात्र से ही इसका स्थानांतरण हो जाता है, तो वो कहलाता है वाहक ऋण पत्र। तीसरा है सह प्रथम ऋण पत्र। तो प्रथम ऋण पत्र वे ऋण पत्र होते हैं जिनका पुनर्भुगतान अन्य ऋण पत्रों से पहले किया जाता है, तो वो प्रथम ऋण पत्र कहलाते हैं। और द है सुरक्षित ऋण पत्र। सुरक्षित ऋण पत्र वे ऋण पत्र होते हैं जो कंपनी की संपत्तियों पर प्रभार द्वारा सुरक्षित होते हैं, तो उन्हें कहते हैं सुरक्षित ऋण पत्र। यदि कंपनी ऋण पत्रों की राशि चुकाने में असमर्थ होती है तो ऋण पत्र के धारक उस संपत्ति को बेचकर अपने ऋण पत्रों की राशि प्राप्त कर सकते हैं, तो वो सुरक्षित ऋण पत्र कहलाते हैं। तो इस हिसाब से ऋण पत्र जो सुपुर्द के द्वारा स्थानांतरित होते हैं वे कहलाते हैं वाहक ऋण पत्र कहलाते हैं। तो इसका जो उत्तर होगा वो होगा बी, वाहक ऋण पत्र। अगला प्रश्न, जब ऋण पत्र सममूल्य पर निर्मित किए जाते हैं जिनका शोधन प्रीमियम पर होना है तो इस प्रकार हानि को दर्शाया जाता है। देखिए, जब ऋण पत्र को सममूल्य पर निर्मित किए जाते हैं और जिनका शोधन प्रीमियम पर किया जाता है, मान लेते हैं कि कोई ऋण पत्र सौ रुपये का है और उसका शोधन एक सौ दस रुपये पर किया जाना है, तो इसका अर्थ है कि दस रुपये की प्रति ऋण पत्र पर हानि होगी। तो इसके लिए हम सामान्यतः क्या एंट्री करते हैं, हम ये प्रविष्टि करते हैं कि debenture application account debit, loss on issue of debenture account debit to debenture और to premium on redemption of debenture. तो इसमें पूछा गया है कि जब ऋण पत्र सममूल्य पर निर्मित किए जाते हैं जिनका शोधन प्रीमियम पर होना है तो इस प्रकार हानि को दर्शाया जाता है। तो ऑप्शन देखते हैं, ऋण पत्र आवेदन खाते में, ऋण पत्र आवंटन खाते में, ऋण पत्र निर्गमन हानि खाते में, ऋण पत्र खाते में। तो हानि को भाई loss on issue of debenture खाते में दिखाते हैं, तो इसका उत्तर होगा ऋण पत्र निर्गमन हानि खाते में, उत्तर सी।
अगला प्रश्न, एक्स लिमिटेड ने चौदह लाख चालीस हजार में संपत्तियां खरीदी जिनका भुगतान सौ रुपये अंकित मूल्य वाले ऋण पत्रों से छियानवे रुपये प्रति ऋण पत्र की दर पर किया गया। विक्रेताओं को जारी किए गए ऋण पत्रों की संख्या होगी। देखिए भाई, कुल भुगतान कितना करना है, चौदह लाख चालीस हजार, और एक ऋण पत्र का अंकित मूल्य तो सौ रुपये, लेकिन वास्तव में इसका मूल्य कितना है, छियानवे रुपये। तो छियानवे रुपये का चौदह लाख चालीस हजार में भाग लगाएंगे तो संख्या आएगी पंद्रह हजार। तो पंद्रह हजार ऋण पत्र जारी करेंगे चौदह लाख चालीस हजार के भुगतान के लिए, तो इसका उत्तर होगा ए, पंद्रह हजार। अगला, ऐसे ऋण पत्र जिनका कंपनी अपने जीवन काल में भुगतान कर सकती है कहलाते हैं। ऑप्शन देखते हैं, ए परिवर्तनीय ऋण पत्र, बी अपरिवर्तनीय ऋण पत्र, स अशोधनीय ऋण पत्र और द शोधनीय ऋण पत्र। पहले मैं आप इनका अर्थ बता देता हूं आपको, तो अर्थ समझे इनका क्या अर्थ होता है। परिवर्तनीय ऋण पत्र, परिवर्तनीय ऋण पत्र वे ऋण पत्र होते हैं जो अंश या अन्य प्रतिभूति में एक समय के बाद में परिवर्तित किए जा सकते हैं, तो वो परिवर्तनीय ऋण पत्र कहलाते हैं। अपरिवर्तनीय ऋण पत्र, अपरिवर्तनीय ऋण पत्र वे ऋण पत्र होते हैं जिनको अंशों या अन्य प्रतिभूतियों में परिवर्तन नहीं किया जा सकता, अपरिवर्तनीय ऋण पत्र कहलाते हैं। अशोधनीय ऋण पत्र, ऐसे ऋण पत्र जिनका भुगतान कंपनी के जीवन काल में नहीं किया जाता बल्कि कंपनी के समापन पर किया जाता है, तो वो अशोधनीय ऋण पत्र कहलाते हैं। शोधनीय ऋण पत्र का अर्थ है कि ऐसे ऋण पत्र जिनका एक निश्चित अवधि के बाद में भुगतान कर दिया जाता है, शोधनीय ऋण पत्र कहलाते हैं। तो प्रश्न एक बार फिर पढ़ते हैं, ऐसे ऋण पत्र जिनका कंपनी अपने जीवन काल में भुगतान कर सकती है तो शोधनीय ऋण पत्रों का भुगतान कर सकते हैं, उत्तर होगा द. चलो आगे और प्रश्न देखते हैं। हाँ देखिए स्टूडेंट्स, अगला प्रश्न है कि विक्रेता को व्यवसाय खरीद के प्रतिफल के रूप में ऋण पत्रों का निर्गमन करने पर किस खाते को डेबिट किया जाता है? कि जब व्यवसाय खरीद कर विक्रेता को डिबेंचर यानी ऋण पत्र जारी किए जाते हैं तो एंट्री सामान्यतः हम करते हैं vendors account debit to debenture account, यानी विक्रेता account debit to debenture account. तो इसने पूछा कि किस खाते को डेबिट किया जाएगा, तो विक्रेता खाते को डेबिट किया जाएगा। तो इसका उत्तर होगा ए, विक्रेता खाता। अगला, ऋण पत्रों के निर्गमन पर बट्टे की हानि को अपलिखित करने पर डेबिट किया जाएगा। देखिए ऋण पत्रों के निर्गमन पर बट्टे की हानि को और ऋण पत्रों के निर्गमन पर जो उनके शोधन प्रीमियम पर किया जाना है, तो loss on issue of debenture है, तो इन दोनों हानि को हम पूंजीगत लाभ, पूंजीगत संचय, प्रतिभूति प्रीमियम और लाभ हानि खाते से अपलिखित कर सकते हैं। तो ये कह रहा है कि ऋण पत्रों के निर्गमन पर बट्टे की हानि को अपलिखित करने पर डेबिट किया जाएगा पूंजी खाता, सामान्य संचय खाता, लाभ हानि विवरण, कोई नहीं। तो मैंने जैसे बताया कि अपलिखित किससे कर सकते हैं, सिक्योरिटी प्रीमियम से कर सकते हैं, पूंजीगत लाभ से कर सकते हैं, पूंजीगत संचय से कर सकते हैं और लाभ हानि खाते से कर सकते हैं। तो इसका उत्तर होगा सी, लाभ हानि विवरण। अगला प्रश्न, निम्न में से किस प्रतिभूति पर पूर्व निर्धारित ब्याज दर नहीं होती? ऑप्शन ए ऋण पत्र, ब बॉन्ड, स अंश और द पूर्वाधिकार अंश। तो ऋण पत्र, ऋण पत्र की बात करते हैं तो ऋण पत्र दो प्रकार के होते हैं, एक निश्चित ब्याज दर वाले ऋण पत्र, एक शून्य ब्याज दर वाले ऋण पत्र। निश्चित ब्याज दर वाले ऋण पत्र वह होते हैं जिनके निर्गमन के समय ही ब्याज की दर निश्चित कर दी जाती है, जैसे चौदह परसेंट डिबेंचर, दस परसेंट डिबेंचर। और एक होते हैं शून्य ब्याज दर वाले ऋण पत्र। तो शून्य ब्याज दर वाले ऋण पत्र वे होते हैं जिनको निर्गमित करते समय ब्याज दर, ब्याज की दर निर्धारित नहीं की जाती, तो वो शून्य ब्याज दर वाले ऋण पत्र होते हैं। इनको बट्टे पर जारी किया जाता है और इनके अंकित मूल्य व निर्गमित मूल्य का अंतर ही उस अवधि का ब्याज कहलाता है। दूसरा है बॉन्ड। तो बॉन्ड क्या होता है कि बॉन्ड किसी सरकारी, अर्ध सरकारी और गैर सरकारी संस्था के द्वारा ऋण की स्वीकृति के रूप में जारी किए जाते हैं। बॉन्ड पर भी निर्गमन के समय ब्याज की दर निर्धारित नहीं होती है। और तीसरा है अंश। तो अंशों पर तो लाभांश दिया जाता, ब्याज नहीं दिया जाता। द पूर्वाधिकार अंश, तो पूर्वाधिकार अंशों पर भी हम प्रेफरेंशियल डिविडेंड यानी लाभांश देते हैं, ब्याज नहीं देते। तो निम्न में से किस प्रतिभूति पर पूर्व निर्धारित ब्याज दर नहीं होती? तो बॉन्ड पर पूर्व निर्धारित ब्याज दर नहीं होती, तो इसका उत्तर होगा बी, बॉन्ड। अगला प्रश्न देखते हैं, ऋण पत्र। हाँ, अगला प्रश्न है, ऋण पत्र जिनके पास कंपनी की संपत्तियां जमानत के रूप में रहती है कहलाते हैं। ए असुरक्षित ऋण पत्र, ब सुरक्षित ऋण पत्र, स प्रथम ऋण पत्र और द द्वितीय ऋण पत्र। तो असुरक्षित ऋण पत्र वे ऋण पत्र होते हैं जो कंपनी की संपत्तियों पर प्रभार द्वारा सुरक्षित नहीं होते, तो असुरक्षित ऋण पत्र कहलाते हैं। बी सुरक्षित ऋण पत्र वे ऋण पत्र जो कंपनी की संपत्तियों पर प्रभार उत्पन्न करते हैं और कंपनी के संपत्तियों पर प्रभार द्वारा सुरक्षित होते हैं, सुरक्षित ऋण पत्र कहलाते हैं। प्रथम ऋण पत्र वे ऋण पत्र जिनका पुनर्भुगतान अन्य ऋण पत्रों से पहले किया जाता है, तो प्रथम ऋण पत्र कहलाते हैं। द्वितीय ऋण पत्र तो वे ऋण पत्र जिनका पुनर्भुगतान प्रथम ऋण पत्रों के बाद किया जाता है, तो द्वितीय ऋण पत्र कहलाता है। तो प्रश्न है कि ऋण पत्र जिनके पास कंपनी की संपत्तियां जमानत के रूप में रहती है, तो सुरक्षित ऋण पत्रों में कंपनी की संपत्तियों पर प्रभार उत्पन्न होता है, तो इसका उत्तर होगा ब, सुरक्षित ऋण पत्र।
अगला, ऋण पत्रों के निर्गमन पर हानि व बट्टे को अपलिखित किया जा सकता है। तो अभी हमने बात की कि कंपनी के निर्गमन पर हानि व बट्टे को हम सिक्योरिटी प्रीमियम, पूंजीगत लाभ, पूंजीगत संचय व लाभ हानि से अपलिखित कर सकते हैं। तो पूंजीगत लाभों में से और जो लाभ हानि है वो आयगत लाभ है, तो इसका मतलब है कि इसको हम पूंज आयगत और पूंजीगत दोनों लाभों में से अपलिखित कर सकते हैं। तो इसका उत्तर होगा स, आयगत व पूंजीगत लाभों में से। तो ऋण पत्रों के निर्गमन पर हानि व बट्टे को अपलिखित किया जा सकता है, तो आयगत व पूंजीगत लाभों में से अपलिखित किया जा सकता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, ऋण पत्रों का बट्टे पर निर्गमन व सममूल्य प्रशोधन की दशा में क्रेडिट किए जाने वाला खाता है। ऋण पत्रों का बट्टे पर निर्गमन व सममूल्य प्रशोधन की दशा में क्रेडिट किया जाने वाला खाता है। तो इस स्थिति में हम क्या प्रविष्टि करते हैं कि debenture application account debit discount on issue of debenture account debit to debenture account. तो इन्होंने पूछा कि क्रेडिट किया जाने वाला खाता, तो डिबेंचर खाता ऋण पत्र खाता होगा, उत्तर होगा ए। अगला, यदि ऋण पत्रों को बट्टे पर निर्गमित किया जाता है तो खाता नाम किया जाता है। ऑप्शन ए अंशों पर बटा खाता, ऋण पत्रों पर बटा खाता, स बटा खाता, द लाभ खाता। तो ऋण पत्रों को जब बट्टे पर निर्मित किया जाता है तो अभी ऊपर प्रविष्टि पड़ी वही प्रविष्टि बनती है, debenture application debit account debit discount on issue of debenture account debit to debenture account. तो ऋण पत्रों पर बट्टा खाता डेबिट नाम किया जाता है, तो उत्तर होगा बी। अगला, ऋण पत्रों को संपार्श्विक प्रतिभूति के रूप में निर्गमित करने पर प्रविष्टि होगी। तो सबसे पहले संपार्श्विक प्रतिभूति क्या होती है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, संपार्श्विक प्रतिभूति का मतलब होता है कि जब कंपनी बैंक से ऋण लेती है और जमानत के रूप में अपनी संपत्तियां रखती है तथा अतिरिक्त जमानत के रूप में अपने ऋण पत्रों का निर्गमन करती है तो उसे संपार्श्विक प्रतिभूति कहा जाता है। संपार्श्विक प्रतिभूति के रूप में रखे गए ऋण पत्र पर कंपनी द्वारा किसी प्रकार का ब्याज भुगतान नहीं किया जाता, जो मूल ऋण लिया गया है उसी पर ब्याज का भुगतान किया जाता है। तो संपार्श्विक प्रतिभूति के रूप में जब हम ऋण पत्रों को रखते हैं तो क्या प्रविष्टि होती है? प्रविष्टि होती है कि debenture suspense account debit to debenture account. तो उत्तर होगा इसका सी। अगला प्रश्न, ऋण पत्रों पर भुगतान की गई ब्याज की राशि अंतरित की जाती है। ए ऋण पत्र खाते में, लाभ हानि नियोजन खाते में, लाभ हानि खाते में, ऋण पत्र शोधन कोष में। देखो, ऋण पत्रों पर भुगतान की गई ब्याज की राशि कंपनी के लिए खर्चा है और खर्चा लाभ हानि खाते में अंतरित किया जाता है, तो इसको लाभ हानि खाते में अंतरित किया जाएगा और उत्तर होगा स। ठीक है, चलो आगे देखते हैं।
ऋण पत्रों पर चुकाए जाने वाला ब्याज है, ए लाभों पर प्रभार, ब हानि पर प्रभार, स ऋण पत्र शोधन कोष पर प्रभार, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आप लोगों ने देखा कि जो ऋण पत्र दो प्रकार के होते हैं, एक तो सुरक्षित ऋण पत्र और एक असुरक्षित ऋण पत्र। जो सुरक्षित ऋण पत्र है वो कंपनी की संपत्तियों पर प्रभार उत्पन्न करते हैं। उसी प्रकार जो ऋण पत्रों पर ब्याज है वो लाभों पर प्रभार उत्पन्न करते हैं, अर्थात चाहे कंपनी में लाभ हो चाहे न हो, लेकिन ऋण पत्रों के ऋण पत्रों पर जो ब्याज का भुगतान है वो किया जाता है। ठीक है, तो ऋण पत्रों का ब्याज है वो लाभों पर प्रभार उत्पन्न करता है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न, ऋण पत्रों के निर्गमन द्वारा कंपनी अल्पकालीन ऋण प्राप्त करती है, दीर्घकालीन ऋण प्राप्त करती है, पूंजी प्राप्त करती है, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपको पता होना चाहिए कि कंपनी है वो अंश जारी करके तो दीर्घकालीन पूंजी, स्थायी पूंजी की व्यवस्था करती है और ऋण पत्र जारी करके मध्यकालीन व दीर्घकालीन ऋण पूंजी की व्यवस्था करती है, यानी ऋण की व्यवस्था करती है। तो उत्तर में अल्पकालीन ऋण प्राप्त करती है, दीर्घकालीन ऋण प्राप्त करती है। तो ऋण पत्रों के द्वारा कंपनी है वो दीर्घकालीन ऋण प्राप्त करती है, तो इसका उत्तर होगा बी, बी, और इसका उत्तर ए था, लाभों पर प्रभार। तो मैं आशा करता हूं कि सारे सवाल आपके समझ में आए होंगे और आपके लिए उपयोगी होंगे। अब जो आगे के अध्याय बच्चे हैं, चैप्टर बच्चे हैं, उनके और वीडियो बना के आपके लिए लाए जाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।